हेलो तो टेंगर उसमा आप लोग का स्वागत है और आज इस फीडियो में हम अंबॉक्सिंग करेंगे सैमसिंग की ग्यालेक्सी टैब एक ही जो आपको यहां पे बहुत ही बड़े स्क्रीन वाले जो टैबलेट मिलता है वैसे मेरे पॉपट हो गया क्या हर टैबलेट बड़े आज वहारा है और मिलता आपको स्मय स्नापडेक्न का 450 लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि मैं टैबलेट गेम खेलने के लिए लिए रहा हूं तो आप कुछ काम नहीं कर सकते हैं के मतलब टैबलेट मल्टी मीडिया के लिए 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 हैं और दूसरे कोई काम करने के लिए बच्चे लोग के लिए अप लेते हैं बहुत बात हो गई जाड़ा वेस्ट नी करते हैं और फड़ा बट से आपको Samsung Galaxy Tab A के बारे में वीजिवो बता देते हैं अगर आपने मेरे चैनल को display मिलती है 1920 by 1200 का आपको इसमें जो resolution मिलता है 3 GB की RAM मिलती है 32 GB की storage मिलती है आपको MicroSD Cut का slot मिलता है आप storage expand भी कर सकते हैं 7300 mhk आपको यहाँ पे battery मिलती है अब यह जो battery यह बहुत ही कमाल की है इसके अंदर आपको 14 गंटे का video playback time मिलता है जो बहुत ही बड़ी बात है 8 Mbps का autofocus वाला single refacing camera मिलता है आपको इसमें flash मिलती है और 5 Mbps का selfie भी मिलता है code speaker मिलते है यानि कि 4 speakers उपर की तरफ दो नीची की तरफ दो जिससे आपका जो video experience होगा इसमें तो बहुत ही मजा आने वाला है जब आप इसको use करेंगे गाने वगरा सुनेंगे movies वगरा देखेंगे यहाँ पर Qualcomm Snapdragon 450 वाला processor मिलता है अभी यह specially यहाँ पर यह जो tab होता है इस तरह की आपको मिलता है और यह है Samsung Galaxy Tab A और यह चोटे से चीज़ यहाँ पर मिलती है इसको आपको खीज देंगे और यहाँ पर इस तरह की आ जाते है बहुत ही स्लिम है बहुत ही ज्यादा आपको मतलब Compact मिलता है इसको रखते साइड में और देखते हैं कि बॉक्स में आपको क्या कुछ मिलता है यह देखिए कि सबसे पहला जो कंटेंट है यहाँ पर आपको एक Fast Charger मिलता है जिसके अउट पूट है 9W, 1.6 7 तो अच्छी बात है कि आपको यहाँ पर एक Fast Charger मिलता है यहा पर लिखा भी आ है Adaptive Fast Charging उसके बाद आपको यहाँ पर के बात करें तो यह आपको यहाँ पे एक micro नहीं बलकि USB type C cable मिलता है जो काफी interesting है अच्छी बाद है कि आपको type C cable मिलता है मतलब type C port आपको मिलेगा इस tab में और finally देखेंगे यहाँ पे आप लोगो मिलता है quick start guide और पीछे देखेंगे sim ejector pin तो काफी neat आपको packaging मिलती है यह box content और फटाफट से आते हमारे tap की तरफ तो यहाँ पे हमारे tap की तरफ और यहाँ पे देखेंगे आपको इस तरह की का कुछ मिलता है बहुत ही ज्यादा slim है अगर आप देखेंगे अगर मैं बात करूँ तो बहुत ही ज्यादा slim है और सबसे पहले physical hour की बात करते है नीचे देखेंगे type C port मिलता है आपको यहाँ पे dual speaker जो वो देखने को मिलते है और उपर की तरफ भी आप देखेंगे यहाँ पे भी आपको जो वो dual speaker जो वो उपर की तरफ देखने को मिलता है और यहाँ पे आपको 3.5 mm audio jack मिलता है और साथ में mic hole मिल रहा है noise cancellation वाला और उसके बाद पीछे देखेंगे तो यहाँ पे आपको 8 megapixel का single rear facing camera मिलता है LED flash है Samsung की branding है और यहाँ पे सामने आपको 5 megapixel का camera है sensors वगरा देखने को मिलते है लेफ सेड राइट सेड में देखेंगे तो यहाँ पे आप लोग को power button मिलता है और साथ में आपको volume up and down की key मिलती है और उसके नीचे आप देखेंगे आपको SIM tray मिलता है जाप एक micro screen card और एक SIM लगाने का आपको यहाँ पर मौका मिलता है और left side में देखेंगे तो यह आपको मिल यह क्या है यह Pogo pin से हाँ यह Pogo pin से आप इसको Pogo charging dock पर connect कर सकते हैं और फिर आप अपने daily जैसे की weather है time है और अपने pictures वगरा को slide show वगरा में देख सकते हैं तो यह कुछ इस तरीगी का आ यहाँ से निकाल लेते हैं और फटावर से यहाँ पर हम इसको बूट करते हैं और सबसे पहले मैं बात करता हूँ इसके display की तो आप देखेंगे आपको बैजल सब इस बार काफी less मिलते हैं तो मतलब आपका video viewing experience बहुत ही अच्छा होगा प्लस यहाँ पर आपको उपर की त चरफ जो डाल दिया है तो यहाँ पर हम जाते हैं सबसे पहले इसकी settings में और आप लोग को android version की बात करें तो software information में आप देखेंगे android 8.1.0 मिलता है samsung experience 9.5 पे अच्छा है आपको latest version मिलता है और आपको बहुत सारे चीज़ें मिलती कस्टमाइज करने के लिए यहाँ पर द maintenance में देखेंगे तो यहाँ पर अगर मैं storage की बात करूं तो आप देखेंगे जो 32GB की storage है वो यहाँ पर दिखाए जरी available 18GB क्योंकि मैंने दो बड़े games install किया हूँ और memory की बात करेंगे यह देखेंगे आपको मिलता है 1.4GB के असपास GB free मिलती है memory out of 3GB तो यह आपको विश् kids mode आप देखेंगे यहाँ पर दिखाए है kids mode और यह kids mode क्या करता है कि इसके अंदर आप कुछ घर में जो बच्चे होते है उन लोग के लिए especially यहाँ पर यह होता है application के अंदर आप जाके बहुत सारे चीज़े जो बच्चों के लिए कर सकते है settings में जाके आप देखेंगे password password मैंने जो वो set किया था यहाँ पर और इसके अंदर आप देखेंगे आपको वो सारे चीज़े मिलती है अपने बच्चों के लिए करने के लिए drawings, charts, pictures, videos और आप password अगर daily, limit अगर सब कुछ यहाँ पर आके जो set कर सकते है applications को download कर सकते है और बहुत सारे चीज़े आप पर काफी सारे चीज़े जो देखने को मिलती है तो especially यहाँ पर बच्चों के लिए यहाँ पर वीडियो experience की बात करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने बहुत ही beautiful सापको यहाँ पर experience होता है 10.5 इंच की screen है और आप देखेंगे अगर आपके पस अच्छे टो बहुत ही कमाल के experience है यहाँ पर जो बहुत ही कमाल एक्सपीरियंस आपको है अगर आपको गहाने वगरा सुनना है तो भी आप यहाँ पर अच्छे से कर सकते हैं यहाँ बहुत करते हैं कुछ गेम्स की मैंने यहाँ पर असफल नाइन और पबगी दाला हूँ तो असफल PUBG यहां पर काफी अच्छा चल रहा है तो अगर आपको इसने गेम भी करना है तो आप कर सकते हैं लेटेस्ट इस टैटल रहे की और यहां पर मैं यहां पर बताधा दूँ कि इसके इसे रियर केमरा रही है वह बहुत अच्छा है और च्पेश्चर को दिखा रहा है और कुछ picture samples आपके screen पर अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ ये camera काफी अच्छा perform कर रहा है display size के सबसे picture को अच्छे से दिखा भी रहा है depth भी काफी अच्छा है तो rear camera यहाँ पर काफी अच्छा काम कर रहा है एक important चीज आपको यहाँ पर मिलती है और वो है यहाँ पर Bixby Vision आप देखेंगे यहाँ पर यह आपको मिलता है Bixby Vision का support जिसके द्वारा जो Bixby करता है काम वो सारे की चीज़े आप यहाँ पर कर सकते हैं आपको particular चीजों की जानकारी देंगा translate करने में help करेगा और आपके पस अगर Home Bixby Voice के द्वारा आपको यहाँ पर गर के smart home appliance जो होते हैं Samsung वाले दूसरे जो चीज़े होती है उसको यहाँ पर यहाँ पर यह कंट्रोल कर सकता है तो वो सारे चीज़े आप यहाँ पर आके इसके ने जो कर सकते हैं और यह जो पोगो पीन वाला जो आपको बताया था यह डेली बोट ड्वार आप इसके दर बहुत सारे उसके भी चीज़े आप फाइद है जो उठा सकते है तो बहुत सारे चीज़े वैसे आपको features इसमें मिल जाते हैं बहुत सारे काम आप यहाँ पर इसके ने जो कर सकते ह तो अगर आप कोई वीडियो पसंदा तो अब ज़रू से इस वीडियो को लाइक करिए मैं से आप लोग के लिए future man boxing reviews लाता रहूंग और आप लोग को ऐसे ही अपडेट करता रहूंगा मिलते हैं आप से के लिए वीडियो में एक ने वीडियो के साथ टेल एन ग्रेट and always keep smiling